क्या लगता है आपको, क्या इस बार टीएमसी की जो सरकार है, दीदी की सरकार है, इस बार गिरने वाली है दस साल की सत्ता में रहकर, और अब भाजपा क्या आने वाली है?
अब देखिए, एक चीज़ की गारंटी देती हूँ कि इस बार कलकत्ता में, west bengal में आ, काली जी का पूरा का पूरा आशीर्वाद राष्ट्रवाद के साथ रहेगा, क्योंकि इसके पहले जो आप रैलियां देख रहे हैं, इसके पहले वो राष्ट्रवाद की लहर, वो भगवा की लहर। जब हम भगवा कहते हैं तो हम बीजेपी या संघ को नहीं कहते, भगवा जो है वो भगवान का कलर है। इसको लोग एक पर्टिकुलर पार्टी के साथ जोड़ देते हैं। जब वो पर्टिकुलर पार्टियां नहीं थी तो भी भगवा था, हनुमान जी तब भी थे, वो भगवा तब भी था, वो तिरंगा तब भी था। वो प्रदेश जहाँ पे तिरंगे की इज्जत नहीं है, वो प्रदेश जहाँ पे राम जी का नाम लेने पे लोग उनके ऊपर थूकने लगते हैं, वहाँ की मुख्यमंत्री गाड़ी रोक के अगर जय श्री राम के नारे लग जाएंगे तो वो अपनी गाड़ी रोकती हैं और लोगों के ऊपर थूकना शुरू करती हैं। अब पूरा बंगाल जय श्री राम बोल रहा है, आपको राम नाम से इतना प्रॉब्लम है। आदमी जब पैदा होता है तो भी राम नाम लेता है, जब जाता है तो भी राम नाम सत्य बोलता है। तो जिस राम से आपको परेशानी है उसी राम के शरण में आपको आना है। लेकिन इस बार बंगाल क्लीन स्वीप मोदी जी ले जाने वाले हैं। ये मैं as a normal civilian, as a normal देश की बेटी के तौर पर कह रही हूँ, इस बार बंगाल का पूरा स्वरूप बदलने वाला है। देखिए, बंगाल में लोग परेशान हो चुके हैं। बंगाल में अगर आप आप जिस तरीके से वहाँ पे बॉर्डर से बांग्लादेशियों को घुसपैठ करा करा के करा करा के बंगाल जो हमारे मतलब एक ऐसा एक ऐसी धरती थी, एक ऐसा प्रदेश था, एक ऐसी जगह थी जहाँ विवेकानंद, जहाँ पे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जहाँ पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस, रविन्द्रनाथ टैगोर, ऐसे योद्धाओं ने जन्म लिया है। ये उनकी माटी थी, खुदीराम बोस। आप सोचिए कि मैं मैं अभी अखबार में पढ़ रही थी कि जब से देश आज़ाद हुआ तब से लेके आज तक पहली बार देश का कोई गृह मंत्री खुदीराम बोस के घर गया था। आप सोचिए, देश के आइकॉन के तौर पे मुझे पहली बार पता चला कि खुदीराम बोस, जिन्होंने देश की आज़ादी में इतना बड़ा नाम किया है, मतलब जिन्होंने इतनी बड़ी लोहा, इतना बड़ा लोहा, इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी, आज तक कोई गृह मंत्री, कोई प्रधानमंत्री उनके घर नहीं गया था। तो आप सोचिए कि जो ये गवर्नमेंट काम कर रही है, मैं तो बार बार कहती हूँ कि ये गवर्नमेंट राष्ट्रवाद लोगों को सिखा रही है। युवाओं के बीच में राष्ट्र क्या होता है, देश क्या होता है, समाज क्या होता है, वो तिरंगे का जो प्यार है वो दो हज़ार चौदह से दिखना शुरू हो गया। और जो लोगों के अंदर डर था Mamata Banerjee जी का, मैं तो बहुत इज्जत करती हूँ क्योंकि महिलाओं के एक, जब हम महिलाओं की बात करते हैं, महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं उसमें भी उन्होंने कीर्तिमान स्थापित किया है। लेकिन कीर्तिमान दो तरीके से स्थापित होता है, एक देश के विरुद्ध, एक देश में। अगर आप किसी विपक्ष की पार्टी को आप वहां पे रैलियां नहीं होने देते, आप मोदी जी की रैली को रद्द करा देते हैं, आप आर एस एस के जो हेड है मोहन भागवत जी, आप उनकी रैली जो है वहां रद्द करा देते हैं, विजय कैलाश वर्गीय जाते हैं तो उनके ऊपर पथराव होता है, jp nadda जी जाते हैं तो बड़े बड़े पत्थरों से उनका स्वागत किया जाता है, गालियों से इन लोगों का स्वागत किया जाता है। आप डरती क्यों है? क्योंकि आप इस बाउंड्री लाइन में आप किसी नेता को इसलिए नहीं घुसने देती क्योंकि आपकी असलियत एक्सपोज होने लगेगी, धीरे धीरे आप एक्सपोज होने लगी, आपके बारे में लोगों को पता होने लगा। अभी तो मैं देख रही हूँ कि मंदिरों में भी जाके इनकी कुछ तस्वीरें आ रही हैं। ये वही मुख्यमंत्री हैं जो दुर्गा माँ की प्रतिमा निकलती थी तो इनको परेशानी थी, ये दुर्गा माँ की प्रतिमा रोक के एक दूसरी कौम को मुहर्रम, आप मैं कह रही हूँ कि मुहर्रम भी होने दीजिए, आप दुर्गा माँ की प्रतिमा भी जाने दीजिए। आप ये कैसे डिसाइड कर पाते हैं कि दुर्गा माँ की प्रतिमा हम रोक देंगे और मुहर्रम हम होने देंगे? फिर आप सेक्युलर बनते हैं, फिर आप इक्वालिटी की बात करते हैं। इक्वालिटी तो तब है ना जब दोनों गुट के लोग, दोनों धर्म के लोग अपना अपना धर्म निभाएं, अपना काम करें। आप मुख्यमंत्री होने के बावजूद आपके यहाँ बड़े बड़े मौलाना जो है वो अपने मदरसाओं से, मस्जिदों से प्रधानमंत्री का गला काटने की बात करते हैं। इनके इनके कई ऐसे सांसद हैं जो प्रधानमंत्री के लिए अशब्द यूज करते हैं। इनके सांसद जो है चले जाते हैं हाथरस में, इनके सांसद जो है किसान रैली में लोगों को भड़काने का काम कर रहे हैं। कुछ भी ऐसा कर ही नहीं रहे आप जो देश के साथ हो, देश के समर्थन में हो। जहां पे भी देश का विरोध करना, आप आपके यहाँ बंगाल में इतनी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटीज में भारत तेरे टुकड़े होंगे का समर्थन होता है। एक तरफ जे एन यू में बवाल होता है और एक तरफ आपके चार यूनिवर्सिटीज में बवाल होता है। आप स्टूडेंट्स को कंट्रोल नहीं कर सकते। अच्छा, आप कैसे करेंगे कंट्रोल, क्योंकि आप भी तो उसी मानसिकता के हैं। आपको भी जो भारत तेरे टुकड़े होंगे, आपको उनका समर्थन करना है, आपको जे एन यू का समर्थन करना है, आपको सारे एंटी नेशनल्स का समर्थन करना है। तो जनता जाग चुकी है संचित, जनता परेशान हो चुकी है। जनता बांग्लादेशियों के घुसपैठ से परेशान है, एंटी नेशनल से परेशान है। और जो राम को गाली देता है, राम के बारे में शब्द बोलता है, उसको तो राजनीति में नहीं, उसको तो राजनीति से बाहर निकाल देना चाहिए। और इस बार वहां की जनता राजनीति से ऐसे लोगों को बाहर निकालने वाली है जो हमारे धर्म, जो हमारे देश के खिलाफ बोलते हैं। संचित देखो, सबसे पहले ये कभी चाहते नहीं है कि दूसरे, अगर मैं कह रही हूँ कि चार राजनेता हैं, अलग अलग दल होते हैं, हर आदमी एक दूसरे से कॉम्पिटिशन करता है, लेकिन किसी के कार्यकर्ताओं को जिंदा मरवा देना, जलवा देना। अभी कुछ दिन पहले की घटना है, साल डेढ़ साल पहले की घटना है कि एक एक आदमी जो भाजपा या संघ से रिलेटेड था, उसकी पत्नी eighth month ninth month pregnant थी, उनका एक बेटा था तीन साल चार साल का, उनके घर में एक घुस के उस व्यक्ति का गले से रेत दिया, मतलब रेत दिया गया उसको चाकुओं से। उसकी पत्नी जो प्रेग्नेंट थी, जो कंसीव, जिसके जो एक बच्चे को जन्म देने वाली थी, उसके गर्भ में उसको मार दिया गया, उसके छोटे बच्चे का गला रेत दिया गया। आप आप हैवान हो चुके हैं, आप दैत्य, आप राक्षस हो चुके हैं। आप अपनी सत्ता की कुर्सी बचाने के लिए आप एक मासूम बच्चे का गला रेत देते हैं, रेतवा देते हैं, या आपके रिजीम में भी हो रहा है। अगर ये अगर उत्तर प्रदेश में कुछ होता है तो हम उस पर सवाल पूछते हैं योगी जी से, अगर बंगाल में कुछ होगा तो और किससे पूछेंगे? बंगाल में अगर कुछ, हम दिल्ली में कुछ होता है तो हम, हम केजरीवाल साहब से पूछते हैं, तो उसी तरह बंगाल में कुछ होगा तो भी हम आपसे पूछेंगे। लेकिन आपसे कोई सवाल ना करे, आपसे कोरोना काल में कोई ये ना पूछ ले कि आपने मस्जिद क्यों खुलवाए, कोई कोरोना काल में ये ना बोल दे कि आपने ईद के दौरान आपने भीड़ कैसे इकट्ठा होने दी, कोई ये ना आपसे, आप कितने कोरोना के कोविड के वहां मरीज हैं, पेशेंट हैं वहां के, आपसे सरकार कोई सवाल ना पूछे। गवर्नर को जो वहां पे महामहिम है उनको एंटर करना पड़ता है। आप सरकार चला रही हैं, आप तानाशाही की सरकार नहीं चला सकती। और जिस तरीके से वहां पे हमेशा देखती हूँ कि ए बी वी पी के जो वर्कर्स हैं, जो अखिल विद्यार्थी परिषद के जो युवा हैं, जिस तरीके से उनकी हत्याएं हो रही हैं, कोई पेड़ पे लटका मिलता है, कोई अपनी दुकान के बाहर, कोई अभी एक्स एम एल ए या कोई थे जो भाजपा से ताल्लुक रखते थे, वो एक जगह उन पाए गए। तो अचानक से जगह जगह इनकी लाशें मिलना, इनको मार देना, इनको चाकुओं से गोद देना, वो गवर्नमेंट चुपचाप शांति से बैठी है।
मतलब कहीं ना कहीं इसका मतलब ये जो हो रहा है वो आपके, आप खुश हैं उससे, या जो हो रहा है आप उसका विरोध नहीं कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हम सब ये बात कहेंगे कि जो हो रहा है वो आपके कारण हो रहा है, क्योंकि आप उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। क्यों? अगर आपको कंपटीशन से डर नहीं है तो उनको भी कंपटीशन में रणभूमि में आने दीजिए, आप भी रणभूमि में आइए, लेकिन कोई रणभूमि में ना आए उसके पहले उसकी हत्या करा देना, ए बी वी पी और भाजपा और संघ के लोगों की वहाँ हत्याएं कराना, ये ये सही नहीं है। और इस बार जनता बहुत परेशान हो चुकी है इन लोगों से, इनकी तानाशाही से बिल्कुल परेशान है, और इस बार इनको जवाब देके रहेगी जनता।
मैम, जिस तरीके से इनकी पार्टी के कई सारे नेता जो हैं वो भाजपा ज्वाइन कर रहे हैं, इनकी पार्टी छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं, तो क्या वो भी अब भाजपा की लहर को समझ चुके हैं तभी वो भाजपा ज्वाइन कर रहे हैं?
अब संजय जी, भाजपा की लहर नहीं है, राष्ट्रवाद की लहर है। जैसे मैं और आप भाजपा में नहीं, संघ में नहीं, लेकिन राष्ट्रवाद की लहर है। हम अपने प्रधानमंत्री की बहुत इज्जत करते हैं। आप ये सोचिए कि आज बड़े बड़े नेता, इनका इनका जो वो कुंबा है, जो इनका एक किला है, उस किला में एक तरीके से धेस लग चुकी है और वो गिर रहा है किला। आज पचास परसेंट से ज़्यादा लोग जो इनके बड़े नेता कहलाते थे, जिनका जन जन जो जन नेता कहलाते थे, जिनका होल्ड है, मतलब जिनके पीछे एक बहुत बड़ा कुनबा चलता है, वो सारे लोग छोड़ छोड़ के टीएमसी जा रहे हैं। तो इसके बावजूद अगर दीदी को ये समझ नहीं आता कि कहीं ना कहीं उनके नेतृत्व में, उनके कार्यशैली में, उनके पॉलिसी में, उनकी सोच, उनकी मानसिकता के लोग अगेंस्ट हो गए। क्यों ऐसा है कि जो इनके बड़े बड़े अधिकारी हैं, बड़े बड़े नेता हैं, सब इनसे परेशान हैं। सर, हर बड़ा नेता भाजपा चला जा रहा है, हर बड़ा नेता प्रधानमंत्री से मतलब इंस्पायर्ड है। इसका मतलब राष्ट्रवाद की लहर इतनी ज्यादा हो चुकी है कि जो आप ये घुसपैठियों को यहाँ बिठा के और आप देश के खिलाफ जो चीजें करती थी, हर आदमी के अंदर देखिए एक भारतीयता रहती है, तो कहीं ना कहीं वो टीएमसी के नेताओं के अंदर भी वो भारतीयता जाग रही है। पहली बार तो हमारे देश में एक ऐसी सरकार है जो राष्ट्रवाद की लहर चला रही है, तो वो राष्ट्रवाद की लहर दिल्ली से होते हुए यहाँ पीएमओ ऑफिस से होते होते अब बंगाल जा चुकी है। तो बंगाल जाने के बाद जो उनका जो उनका किला है वो आधा हो चुका है, जो उनके परिवार के आधे लोग हैं वो भाजपा ज्वाइन कर चुके हैं अभी भी। लेकिन दीदी को अगर नहीं समझ में आता तो मैं तो कह रही हूँ क्लीन स्वीप होना है इस बार। इस बार बंगाल में राष्ट्रवाद का ही झंडा लहराएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रीति मैम।